चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा let A is equal to में अंडर रूट के अंदर आपका सिक्स माइनस का under root five, B is equal to under root five minus का टू, सी is equal to में टू माइनस का under root three. Then the point out the correct alternative among four alternative given below. यानी एग्जामिनर ने कहा इन चारों में से कौन सा ऑप्शन जो करेक्ट है। इसमें कहा है जो सी जो है वो ग्रेटर देन ए से है और ए जो है ग्रेटर देन बी से है। इसके अंदर कह रहा है बी जो ग्रेटर देन सी से है, सी ग्रेटर देन ए से, सेम ऐसे ही इसने ऑप्शन दिए हुए हैं। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा करेक्ट आंसर है। एक तरीका तो यह आप इनका स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दीजिए, बट स्क्वायरिंग बोथ साइड करने पर भी आपको ए का स्क्वायर मिलेगा, फिर यहाँ पर कंफर्म वैल्यू नहीं होंगे। बट अगर आप एक छोटा सा लॉजिक देखें यहाँ पर, जैसे यहाँ पर देखिए ये मुझे दे रखा है आपका, जैसे मान लीजिए टेन दे रखा है, टेन या टेन ही ट्वेंटी ले लेते हैं, ये ट्वेंटी है, ये मेरे पास ट्वेंटी और ये मेरे पास ट्वेंटी है। मैंने इसको वन से डिवाइड किया, मैंने इसको टू से डिवाइड किया और मैंने इसको फोर से डिवाइड किया। तो जब मैंने इसे वन से डिवाइड किया तो इसका डिवाइड करने पर नंबर जो है वो ट्वेंटी आया, इसको डिवाइड करने पे मेरे पास टेन आया, इसको डिवाइड करने पे मेरे पास कितना आया आपका फाइव आया। तो इस एग्जाम्पल से मुझे ये पता लगा कि अगर आपका न्यूमिनेटर यानी ऊपर वाली अंश वाली वैल्यू बराबर है और नीचे वाली वैल्यू जितनी बड़ी है वो उतना छोटा आपको आपका आंसर देगी, नंबर देगी। तो यानी कि अगर आपका डिनोमिनेटर की वैल्यू बड़ी है तो वो आपकी छोटी वैल्यू होगी दूसरे वाले से इसकी वैल्यू छोटी होगी। तो इसी लॉजिक को ट्राई करके अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर a is equal to में एग्जामिनर ने दे रखा है मुझे अंडर रूट सिक्स माइनस का अंडर रूट फाइव, तो मैं इसे लिखता हूँ वन अपॉन में अंडर रूट में सिक्स प्लस का अंडर रूट में फाइव। इसको रैशनलाइज करते हैं, जैसे रैशनलाइज किया था इसको वापस रैशनलाइज किया ऊपर नीचे, तो अंडर रूट सिक्स प्लस का अंडर रूट फाइव से ऊपर मल्टीप्लाई किया और नीचे मल्टीप्लाई किया। सेम बी की वैल्यू निकालेंगे तो वन अपॉन में कितना हो जाएगा आपका अंडर रूट फाइव प्लस का टू। सी की जब वैल्यू निकालेंगे तो वन अपॉन में क्या हो जाएगा टू प्लस का अंडर रूट में आपका थ्री। इसको तो देखिए जब ये ध्यान से देखेंगे तो जो इसकी वैल्यू है, ये वाली वैल्यू ए जो वैल्यू है वो मेरे पास क्या ग्रेटर देन है, बी उससे बड़ी है और सी मेरे पास में क्या है उससे छोटी है। तो यानी कि सी जो होगा इसमें सबसे बड़ा होगा, यानी कि सी जो है सबसे बड़ा, एक तो मेरे पास ये ऑप्शन नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, यानी कि ये वाला या ये वाला करेक्ट होगा। उसके बाद देखिए ए जो है मेरा वो सबसे छोटा होगा, ए मेरे पास सबसे छोटा होगा, इसमें ए मेरे पास सबसे छोटा, इसमें ऑप्शन इसमें डी में आ रहा है, यानी कि ऑप्शन डी जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।